मेगडी वर्ड की लार्जेस्ट फास्फूड रेस्टोरेंट चैन होने के साथ ही वर्ड की लार्जेस्ट टॉइ डिस्रिबिटर भी है बट एक फास्फूड कमपनी वर्ड की लार्जेस्ट टॉइ डिस्रिबिटर कैसे बन गई Actually 1979 में Magdy ने बच्चों के लिए Happy Meils लॉंच किया था जिसमें वो हर Happy Meils के साथ बच्चों को कुछ toys भी देते थे धीरे-धी Happy Meils toys के करान बच्चों में बहुत ही ज़्यादा popular हो गया फिर Magdy ने इसे एक marketing की तरह यूज किया उनने डिजनी और वारनर प्रोस जैसे बड़े-बड़े ब्रेंड्स के साथ पार्टनर्शिप की और उनके मुविस को Happy Meils के थुरू प्रोमोट करने लगे इससे Magdy की sales काफी ज़्यादा बढ़ गी और अब Magdy हर साल 1.5 billion toys distribute करता है और Magdy की around 20% sales में toys include होते हैं इस चरीके से Magdy वर्ड का larger store distributor बन गया